उत्तराखरणी की संस्कृती बे धोल दमाओं का अलग महत्तो है कोई भी धार्मिक पर्व हो या अनुष्ठान धोल दमाओं के बिना पूरा नहीं होता ऐसा माना जाता है कि जब तक धोल दमाओं जीवित रहेगा उत्तराखरणी की संस्कृती जीवित रहेगी लेकिन क्या हम धोल दमाओ वादकों को वो सम्मान दिना पाए जो उनका हक था आज उत्राखंड के बनने के 22 वर्ष बाद भी ये वादक जो हमारी संस्कृती के समवाहक हैं उपेक्षित हैं कई साल पहले सोहन नाल जी जो कि खुद एक धोल वादक हैं उन्होंने अंजनी सैन में एक धोल स्कूल स्थापित किया था उन्हीं के अथक प्रयासों का नतीज़ा है चंद्रबदनी हिमाली नाद ऐसे प्रयासों को समर्थन मिलना चाहिए